नमस्कार दोस्तों, मैं हूं jignesh parmar और आप देख रहे हैं nivesh gyan. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको dhan ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के एक बेहतरीन और यूनिक फीचर के बारे में जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, आपका demat account अगर dhan में है या तो फिर नहीं है, या तो फिर कोई और ब्रोकर के साथ आपने अपना demat account ओपन करके रखा है, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही काम का है। बस आपको इस वीडियो पर अंत तक बने रहना है तो आपको पता चलेगा कि dhan का ये यूनिक फीचर आपको किस तरह से काम में आ सकता है। तो दोस्तों, अगर हम ट्रेडर है या तो फिर इन्वेस्टर है, हमारे साथ हमेशा ये प्रॉब्लम रहता है और वो प्रॉब्लम ये है कि जब से डिस्काउंट ब्रोकर आए हैं तब से हमारे एटलीस्ट दो या तीन ब्रोकिंग अकाउंट होते हैं। और हम क्या करते हैं, कभी कोई स्टॉक्स किसी एक demat account से खरीद लिया, कभी कोई स्टॉक्स दूसरे demat account से खरीद लिया। मतलब कि हमारे कुछ स्टॉक्स किसी एक demat account में होते हैं, कुछ स्टॉक्स दूसरे demat account में होते हैं। और जब हमें पोर्टफोलियो देखना होता है तो हमें एक demat account में लॉगिन करना पड़ता है, फिर दूसरे demat account में लॉगिन करना पड़ता है। मतलब कि अलग अलग स्टॉक्स का पोर्टफोलियो देखने के लिए अलग अलग demat account में लॉगिन करना पड़ता है। तो यही प्रॉब्लम से आपको छुटकारा दिला सकता है dhan का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म। तो dhan आपको इससे छुटकारा कैसे दिलाएगा? तो आपने कोई भी ब्रोकर के साथ जितने भी स्टॉक्स खरीदे हैं सभी का पोर्टफोलियो आप dhan में देख सकते हैं। तो है ना ये एक अमेजिंग फीचर्स। तो आपको शायद यकीन नहीं होगा, लेकिन आप ऐसा कर सकते हैं। और आप ये कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रोसेस बताऊंगा। तो इसके लिए आपके पास dhan में अकाउंट होना ज़रूरी है और अगर आपके पास dhan का अकाउंट नहीं है तो यहाँ पर description box and pin comment section में dhan की लिंक मिलेगी, वहाँ से आप dhan में अकाउंट ओपन कर सकते हैं और ये अमेजिंग फीचर्स का फ़ायदा ले सकते हैं। दोस्तों, dhan में कोई भी एएमसी चार्ज नहीं है, तो सारा काम आप बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। तो अब देखते हैं कि ये फीचर्स को कैसे यूज़ किया जाता है। सबसे पहले आपको लॉगिन करना है अपने dhan के अकाउंट में। तो ये है dhan का डैशबोर्ड। उसके बाद आपको नीचे जो पोर्टफोलियो सेक्शन है उसमें जाना है और वहाँ पर ऊपर की साइड आएगा एक्सटेंशन स्टॉक का एक ऑप्शन, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आपको दिखेगा सिंक सिक्योरिटी नाउ, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे इस तरह से ये पेज ओपन होगा। उसके ऊपर यहाँ पर आपको नीचे टिक करना है और उसके बाद प्रोसेस टू नेक्स्ट करना है। और यहाँ पर आपके रजिस्टर मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको एंटर करना है। उसके बाद वेरीफाई डिपॉजिटरी होगा, यहाँ पर आपको डिपॉजिटरी सिलेक्ट करनी है। मोस्टली बहुत सारे अकाउंट यहाँ पर सीडीएसएल में आपको मिल जाएगा। तो फिर सिलेक्ट एंड प्रोसेस पर क्लिक करना है। यहाँ पर सारी डिटेल्स गैदर की जा रही है। फिर आपके जितने भी सारे स्टॉक होंगे वो सब गैदर करके एक जगह पर आपको दिखा देगा। इस प्रोसेस में कुछ समय लग सकता है। जब ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाए तो फिर से आपको अपने पोर्टफोलियो सेक्शन में जाना है और वहाँ पर एक्सटेंशन स्टॉक में जाना है। वहाँ पर आपने जो भी स्टॉक्स परचेज़ किए हैं वो सब आपको दिखा देगा। अगर आपको ब्रोकर देखना है तो ब्रोकर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरह से आपको यहाँ पर आपका पूरा पोर्टफोलियो देखने को मिल सकता है।
तो है ना ये एक अमेजिंग एंड बेहतरीन फीचर, लेकिन इसका फ़ायदा लेने के लिए आपको dhan में अकाउंट होना कंपलसरी है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ सवाल हो सकते हैं, कुछ डाउट्स आ सकते हैं। इसमें पहला सवाल ये है कि हम यहाँ पर सारे स्टॉक्स पूरा पोर्टफोलियो देख सकते हैं, तो क्या हम इन स्टॉक्स को बेच सकते हैं? तो दोस्तों इसका जवाब है कि आप यहाँ पर सिर्फ दूसरे ब्रोकर के स्टॉक्स को देख सकते हैं, लेकिन उसको बेच नहीं सकते। आपको बेचने के लिए उसी ब्रोकिंग अकाउंट के अंदर लॉगिन करना होगा और वहीं से आप बेच सकते हैं। आपने जो स्टॉक्स dhan से खरीदे हैं वही स्टॉक्स आप dhan में बेच सकते हैं। दूसरा एक सवाल आपके मन में यह आएगा कि मैंने एक ही स्टॉक्स को अलग-अलग तीन प्लेटफॉर्म से खरीदा है, तो यहाँ पर मुझे तीन अलग-अलग स्टॉक्स दिखाएंगे या फिर एक ही स्टॉक्स दिखाएगा? तो इसका जवाब यह है कि dhan एक कंप्लीट पोर्टफोलियो दिखाता है। इसका मतलब यह है कि अगर आपने जितने भी प्लेटफॉर्म से एक ही स्टॉक्स खरीदे हैं वो सबका एवरेज निकालेगा और टोटल क्वांटिटी को ऐड करेगा और वो स्टॉक आपको एक ही जगह पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको सब कुछ एक पोर्टफोलियो जैसे सिस्टमेटिकली देखने को मिलेगा। एक और सवाल है कि कोई भी स्टॉक्स आपको dhan में कब दिखाएगा? कोई भी स्टॉक आपने आज बाय किया है तो कल वो होल्डिंग में जाएगा और उसके बाद आपको दिखा सकता है, और शायद एक या दो दिन लेट हो सकता है, लेकिन dhan में ये स्टॉक्स जरूर दिखाएगा। तो आपको एटलीस्ट एक या दो दिन वेट करना चाहिए, लेकिन आपको ये dhan के प्लेटफॉर्म में देखने को जरूर मिलेगा। एक और इंपॉर्टेंट बात, dhan के इस फीचर को यूज करने के लिए आपके पास dhan के पोर्टफोलियो में एटलीस्ट एक स्टॉक होना चाहिए, तभी आप इस फीचर का यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों है ना ये एक अमेजिंग फीचर। इस फीचर के यूज़ के लिए आपके पास dhan का अकाउंट होना चाहिए और dhan का अकाउंट नहीं है तो यहाँ पर लिंक दी है description section and pin comment में, तो वहाँ से आप बहुत ही आसान तरीके से अपना अकाउंट ओपन करें और dhan का इस अमेजिंग फीचर को यूज़ करना शुरू करें। और ऐसे ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।